नमस्कार दोस्तों, स्वदेशी उच्यार में आपका स्वागत हैं आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कमर दर्द के घरेल उपाएं दोस्तों आईए जानते हैं, बढ़ती उमर अपने साथ कई तरह की शारिरिक बिमारियां और दर्द साथ लेकर आती है इन में जो सबसे भयानक और आम दर्द है वो है कमर दर्द यह ऐसी समस्या है जो लंबे समय तक बनी रहती है और इससे पूरी तरह से छुटकारा पाना मुश्किल होता है लेकिन अब आपको चिंदा करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आज हम आपको इसका सटीक हल बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल करके आप कमर दर्द पर नियंतरन ही नहीं बलकि हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं सबसे पहले जान लेते हैं कमर दर्द होने का पाच प्रमुख कारन सबसे पहला है शरील में वजन का बढ़ना, दूसरा है भारी वजन उठाना, तीसरा है गलत तरीके से सोना, और चोथा है गलत तरीके से उठना, जुपना और बैटना, और सबसे महत्व है पाचवा, मास पेशियों में गिचाओ, तो दोस्तों यह सब थे कारण, अब जानते ह इसके घरेल उपाए, तो सबसे पहला है सरसो का तेल और लसुन, अगर आपको कमर के दर्द की हमेशा शिकायत रहती हैं, तो सरसो का तेल यह लसुन, आपको इसे छुटकारा दिलाने का बेजोड हिलाज है, इसके लिए तीन से पाच चमर सर्टों का तेल और पाच लसुन क कलियों को साथ गरम करें, इसको तब तक गरम करते रहें, जब तक कलिया काली नहीं हो जाती, अब आप इसे थंडा होने दे, थंडा होने पर इसे दर्द वाली जगर पर मालिश करें, इसे रोजाना सोते वक्त इस्तमाल करें, ऐसा करने से कुछ ही हफ्तों में आपका कमर द पानी से करनी चाहिए, ऐसा करने से आपको इसका समस्या से आराम मिल जाएगा, और तीसरा प्रयोग है अजवाइन, अजवाइन एक मसाला होता है और आपकी लिए बहुत असरदर दवा है, अगर आपकी कमर का दर्द खतम नहीं हो रहा है, तो आपको अजवाइन का सेवन करन और उपर से हलका गुनगुना एक गिलास पानी पी जाए, यह प्रयोग लगातार साथ दिन तक करने से सोग प्रतीशत कमर दर्द से फायदा पोचाता है, और चोटा उपाय है गरम नमक का सेख, गरम नमक का सेख भी कमर दर्द के लिए बेहद ही फायदा मन्द होता है, इस प्रयोग है गरम और ठंडा, अगर आपके कमर दर्द की समस्या खतम नहीं हो रही है, आपको इसके लिए गरम और ठंडे का मिश्रण इस्तमाल करना कोईए, इसके लिए आप पहले दर्द वाली जगा पर गरम पाने से सिकाई करें और बाद में इस जगा पर बर्प धन्यवाद, दूसरे वीडियो के साथ आप से मिलने जल्द ही आओंगी, तो तयार रहिएगा